नमस्कार, भावनाती बारी कीचन में आप सब का स्वागत है आज में बनाने जारे हैं पीजा पॉप आलिए रेखिए इसकी रेसिपि पीजा पॉप बनाने के लिए हमें चेले 500 ग्राम मैदे का आटा एक कप दूद, एक प्यास बरी कटा हुआ, दो सिम्ला मिर्च बरी कटी वी, दो गाजर बरी कटी वी, वन फोर्थ कप बीन बरी कटी वी, आदा कप मतर उबली वी, आदा कप पन उबली वी, आदा चम्मच लाल मिर्च पावडर, वन फोर्चमच काली मिर्च पावडर, स्वा आधा कब पानी, चार चम्मच, पिजा टॉपिंग्स, चार चम्मच, टमेटो सॉस, दो चम्मच, चिली सॉस, ओरीगेनो और चिली फिलिक्स अब हम पिजा पप के लिए दो तैयार कर लेंगे, एक बाउन मेदे काहटा दालेंगे बाउन देखन नमक डालेंगे, बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर, इसको बिला लेंगे अच्छी तरह से अब हम इस्में देशी गीर आ लेंगे, एक चम्मच बतर डालेंगे, इससाली चिजा कीसी की तरह से parallel अब इसमें थोड़ा सा दूद डालेंगे थोड़ा करके डालेंगे दूद को इसमें हल्का सा दूद और लगाएंगे आता बुट चुका है अब इसको आदी घंटी के लिए धग देंगे हमने पैन गर्म कर लिया है अब हम इसमें रिफाइंड ओयल जालेंगे अब इसमें एक चम्मज बटर डाल देंगे अब हम इसमें प्याज डालेंगे उपर से प्याज हल्का ब्राउन हो चुका है अब हम इसमें बीन डाल देंगे बीन कोच्छी तरसे बिलालेंगे शिम्रमिच डालेंगे अब गाजा डाल देंगे अब हम इसमें नमक काली मिर्च और नाल मिर्च डालेंगे अब लीवी मत्र डालेंगे अब लीवी कौन डालेंगे अब हम इसको पास मिनट के रिर डपके पकाएंगे पास मिनट हो चुके हैं अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे अब हम इसमें सारी सौस डालेंगे अब इसमें चार चमर पिजा टॉपिंग्स डालेंगे अब हम इसमें चार चमर टमेटो सौस डालेंगे एक मिनट के लिए रिलाते हुए पकाएंगे एक मिनट हो चुका है पिजा पप की फिलिंग तयार है अब हम गैस बंद कर देंगे उपर से इसमें और इन डालेंगे अब हम इसको एक माले में शीफ्ट कर लाएंगे अब हम इसको खंडा कर देंगे फिर हम उसके बाद इसको आदे से क्लिए फिलिंग थंडा हो मिलें 10-10 टै hearts यहाँ गूट अच वकर दो भी इस पती है. में अच्छी आटा यहाँ जो है अब हम इसको अची तरह से रोटी के साइज में पीड़नेंगे हम इस तरह से सारी रोटी हमेल लेंगे अब हम इसको साइज से काटेंगे एक्स्रा गाटा निकाल लेंगे अब इसको बराबर काट लेंगे अब हम एक्स्राइज लेंगे तो फिलिंग डालेंगे अब हम उपर से दूसरी पत्ती लेंगे इसको इस तरह से जो एक्स्ट्रा राटा है उसको हम काटके निकान देंगे इसी तरह से हम सारे पीजा पप तहियार कर लेंगे हमने पीजा पप तहियार कर लिए है अब हम इनको फ्राई कर लेंगे कड़ाई में तेल गरम हो चुका है अब हम पीजा पप को डीप फ्राई करेंगे हम एक टाइम में दो पीजा पप डालेंगे ये एक तरह से फ्राई हो चुके हैं अब हम इसको दूसरी तरह पढ़ लेंगे पीजा पप फ्राई कर लेंगे अब हम इसकी प्राई कर लेते हैं आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करें इस तरह की रेसिपी और जानने के लिए प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें थैंक यू